सबसे पहले गमगीनी उसके घर से नहीं टपकेगी, वो गमगीनी तो उसके चेहरे पे टपकती है। ये अल्लाह चेहरे से खुशियां हटा लेते हैं अल्लाह की कुदरत से डायरेक्ट fayda उठाने के लिए। लेकिन कोई गलती जब हो जाएगी तो क्या करेगा? फौरन तौबा इस्तिगफार करके अल्लाह से माफ करवा लेगा। वो गलती तो फरिश्तों से नहीं होती। हाँ, इंसान है तो गलती होगी। जागो प्यारे जागो, चैन से सोना है तो अभी जाग जाओ। Muntakhab ahadis की talim है, नमाज के बारे में है। जो Muntakhab ahadis में है ना, नमाज का जो चैप्टर है, डिवीजन है, उसका टाइटल क्या है, नमाज का मकसद क्या है और नमाज से क्या चाहा जाता है। शॉर्ट फॉर्म, अल्लाह ताला की कुदरत से बराह रास्त इस्तिफादा उठाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत के अवामिर यानी हुक्मों को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर पूरा करने में सबसे अहम और बुनियादी अमल नमाज है। देखो, फिर से रिपीट कर रहा हूं, अल्लाह ताला की कुदरत से बराह रास्त इस्तिफादा, डायरेक्ट fayda जी, डायरेक्ट अल्लाह की कुदरत से बराह रास्त इस्तिफादा, डायरेक्ट fayda उठाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत के अवामिर, अवामिर यानी हुक्म, अल्लाह रब्बुल इज्जत के अवामिर को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर पूरा करने में सबसे अहम और बुनियादी अमल नमाज है। फिर एक बार पढ़ रहा हूं, उसका शॉर्ट फॉर्म तीन लाइन में खाली। अल्लाह ताला की कुदरत से बराह रास्त इस्तिफादा उठाने के लिए, डायरेक्ट fayda उठाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत के अवामिर को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीका पर पूरा करने में सबसे अहम और बुनियादी अमल नमाज है। Allah se direct fayda उठाना है तो अल्लाह के हुक्म पर खड़ा होना पड़ेगा और उसमें सबसे बड़ा सबसे बड़ा अमल क्या है? नमाज है। अब नमाज की डिटेल, नमाज कैसी होनी चाहिए, नमाज की क्या हकीकत है, नमाज की क्या रियलिटी है, नमाज की क्या फजीलत है, वो सब आगे आएगा इंशाअल्लाह। कलाम पाक की आयत का तर्जुमा पढ़ लेते हैं इसके बारे में। कौल अल्लाह तआला इन अस्सलात तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर। सूरह अनकबूत की ये आयत है जिसका तर्जुमा है, अल्लाह ताला का इरशाद है, बेशक नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती रहती है। नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती रहती है। जी, हकीकत वाली नमाज होगी तो ये का, ये काम छूट जाएंगे। ऐसा नहीं कि फिर कोई गलती नहीं होगी। मोमिन मोमिन से गलती होगी, मोमिन से गलती तो होती है, लेकिन कोई गलती जब हो जाएगी तो क्या करेगा? फौरन तौबा इस्तिगफार करके अल्लाह से माफ करवा लेगा। वो गलती तो फरिश्तों से नहीं होती। किससे नहीं होती? फरिश्तों से नहीं होती। हाँ, इंसान है तो गलती होगी, लेकिन वो माफ करवा लेगा, फौरन रो धो के माफ करवा लेगा, अल्लाह से तौबा करके माफ करवा लेगा। और तौबा क्या है? अब नहीं करूंगा, जो हो गया हो गया, अब नहीं होगा, उसे तौबा कहते हैं। और एक आयत का तर्जुमा है, सूरह बकरा की आयत है, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस व अक़ामुस सलात। अल्लाह ताला का इरशाद है, जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे, खुसूसन namaz की पाबंदी की और ज़कात अदा की, तो उनके रब के पास उनका सवाब महफूज है और न उनको किसी किस्म का खौफ होगा और न वो गमगीन होंगे। कैसी खूबसूरत बशारत है हम सब के लिए, उनको कोई खौफ ना होगा। देखो दुनिया में भी खौफ नहीं होता उनके ऊपर, और दुनिया में भी वो गमगीन नहीं होते, है ना। और गमगीनी कहाँ टपकती है? गमगीनी इंसान की जिंदगी में गमगीनी है, सबसे पहले गमगीनी उसके घर से नहीं टपकेगी। कहाँ टपकेगी? वो गमगीनी तो उसके चेहरे पे टपकती है। कहाँ टपकती है? चेहरे से टपकती है। अल्लाह चेहरे से खुशियां हटा लेते हैं और गमगीनी छा छा जाती है उनके चेहरों के ऊपर। जी अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए और हमारे चेहरे को खुशहाल बना दे। अल्लाह कैसा बना दे? खुशहाल बना दे। जी अल्लाह ताला ने, और एक आयत का तर्जुमा है, सूरह इब्राहिम की आयत है। अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया, आप मेरे ईमान वाले बंदों से कह दीजिए कि वो namaz की पाबंदी रखें और जो कुछ हमने उनको दिया है उसमें से कुछ खुफिया और ऐलानिया खैरात भी किया करे, और इस दिन के आने से पहले पहले कि जिस दिन न कोई खरीद व फरोख्त होगी कि कोई चीज़ देकर नेक amaal खरीद लिए जाए, ऐसा ना होगा, और न उस दिन कोई दोस्ती काम आएगी कि कोई दोस्त तुम्हें नेक amaal दे दे, कोई भी काम नहीं आएगा। उस दिन के लिए इस दुनिया में तैयारी कर ले। तो अल्लाह ने तैयारी क्या क्या बताई है, फिर से पढ़ रहा हूँ। अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया, आप मेरे ईमान वाले बंदों से कह दीजिए कि वो namaz की पाबंदी रखे और जो कुछ हमने उनको दिया है उसमें से कुछ खुफिया और ऐलानिया खैरात भी किया करे, और उस दिन के आने से पहले पहले जिस दिन ना कोई खरीद व फरोख्त होगी और ना उस दिन कोई दोस्ती काम आएगी, ना कोई दोस्त तुम्हें नेक amaal देगा। अल्लाह पाक हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए।